Hello friends, good morning and welcome back to the official YouTube channel of TAXAJ, जहां पे हम आपको हर तरीके के फाइनेंशियल, टैक्सेशन, लीगल, सेक्रेटेरियल और भी अपडेट्स देते हैं। तो आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो कर लें, so that you get all the updates first. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे डॉक्यूमेंटेशन एंड डिटेल्स जो रिक्वायर्ड होते हैं while incorporating a company in India with foreign stakeholders. Incorporation of company तो बहुत ईजी है, आप लोग भी करते होंगे और बहुत से लोग करते हैं, पर जब बात यह आती है कि वहाँ फॉरेन डायरेक्टर्स या फॉरेन Subscriber या foreign company अगर है तो डॉक्यूमेंटेशन में बहुत सारी चीज़ें एडिशनल मतलब हो जाता है और कंप्लाइंसेस पार्ट में भी आफ्टर इनकॉर्पोरेशन। तो अभी इस वीडियो में हम सिर्फ इनकॉर्पोरेशन की बात करेंगे कि उसमें क्या क्या एडिशनल चीज़ों की नीड पड़ जाती है और उसके बाद क्या क्या चीज़ें आपको इनकॉर्पोरेशन में ध्यान रखनी चाहिए। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि फॉरेन स्टेक होल्डर, तो उनको भी हम तीन कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। उसमें आपके पहला आता है फॉरेन नेशनल, जो कि इंडिया से जिसका कोई रिलेशन ही नहीं है, ना पैन ना आधार ना कभी वो यहाँ पे रहा हुआ है, तो वो है फॉरेन नेशनल्स। सेकंड में आपका है पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन और ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया। इसका मतलब ये है कि कभी उसके पेरेंट्स या ग्रेट ग्रैंड पेरेंट्स या कोई भी इंडिया में रह चुके हैं पहले, तो उनके पास OCI card मतलब रहता है एक या PIO card रहता है, तो उससे बहुत सारी चीज़ें और भी चेंजेस में आ जाती हैं। और इसमें वो कंट्रीज़ कवर्ड नहीं हैं जिसमें कि अगर कोई बंदा पाकिस्तान या अफ़गानिस्तान, बांग्लादेश, चाइना, भूटान, श्रीलंका, नेपाल, ईरान, इस सब कंट्री का अगर रेजिडेंट है तो फिर ये PIO भी वैलिड नहीं है, फिर वो फॉरेन नेशनल में ही जाएगा, यानी ऊपर वाला जो था category. Lastly non resident Indian, मतलब वो बंदा इंडियन है बट टैक्सेशन पर्सपेक्टिव से वो अभी खाली नहीं है इंडियन। तो हम इन तीन कैटेगरी में बात करेंगे कि क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन की पड़ती है हमें नीड। तो सबसे पहली कैटेगरी है कि फॉरेन नेशनल। अब यहाँ पे भी हम दो टाइप से इसको डिवाइड कर सकते हैं। पहले केस में कि जब फॉरेनर यहाँ नहीं आ रहा है, मतलब जिस कंट्री का भी है वो बिना इंडिया आए कंपनी फॉर्म करवा रहा है बाहर से ही, तो उसके केस में हमें चाहिए होंगे एक ID proof that can be his passport, दूसरा चाहिए रहेगा address proof that can be his DL और पासपोर्ट और utility bills like telephone bill, electricity bill और बैंक स्टेटमेंट भी हो सकता है जो कि लेटेस्ट 2 महीने तक का चाहिए होना, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ। उसके बाद है आपका अगर ये सारे डॉक्यूमेंट्स अपोस्टाइल चाहिए रहना, नोटराइज्ड भी in the Indian embassy of the home country, जिस कंट्री का भी वो बंदा है उसके होम कंट्री में इंडियन एम्बेसी से अपोस्टाइल रहेगा। एंड अगर वो किसी और कंट्री के लैंग्वेज में है तो उसको इंग्लिश लैंग्वेज में पहले करवाना पड़ेगा ट्रांसलेट और उसके बाद अपोस्टाइल वो होगा। उसके बाद आता है फिर आपका valid email ID, contact number, declaration stating that the applicant is not disqualified from becoming a director has to be furnished. इसके साथ में एक और जाता है कि declaration of not having a PAN number, तो वो भी आप यहाँ पे ऐड कर देंगे कि एक तो वो डिस्क्वालीफाइड है नहीं, दूसरा उसके पास पैन नंबर नहीं है। ये डिक्लेरेशन खैर हम प्रिपेयर करके उनसे साइन करवा सकते हैं। फिर आता है DSC। DSC के लिए भी यही सारी चीज़ें जो अभी हमने बात करी हैं ये रिक्वायर्ड रहेंगे और इससे हम DSC apply कर सकते हैं। उसके बाद आता है कि अब रिसेंटली ये थोड़ी बहुत और चेंजेस आई हैं कि अगर वो जो स्टेक होल्डर है अगर वो यहाँ नहीं आ रहा तो वो अपने कंट्री से कर रहा है साइन, तो उस केस में the professional can not be the witness. जो हम MOA या फिर AOA में विटनेस में CA या CS का नाम डाल के उनके साइन करते हैं पेश, तो वहाँ पे उनके होम कंट्री के किसी भी एक बंदे का नाम डाल के उनसे वो विटनेस में फॉर्म में साइन करवाया जाएगा एंड उसके भी डॉक्यूमेंट एपोस्टाइल रहेंगे, that can be the passport और the DL। तो ये बहुत सारी चेंजेस अभी आए हुए हैं, ये शायद आपको अपडेट नहीं मतलब हो पाएगा, तो ये भी चीज़ें आपको डालनी है। ये है कि जब वो यहाँ नहीं आ रहा है। अब हम बात करते हैं कि case where apostillation of document is not required. तो अगर वो डायरेक्टर यहाँ आ रहा है in India on a valid business visa, make sure कि वो बिजनेस वीज़ा ही है। अगर वो कोई और वीज़ा लाइक घूमने फिरने के लिए भी है रहता है या फिर किसी पर्सनल विजिट, तो वो एप्लीकेबल नहीं है, वो वीज़ा हमारे किसी काम का भी नहीं है फॉर इनकॉर्पोरेटिंग the company. इसका डिफरेंस आपको आगे अभी मैं बताऊंगा कि कहाँ है। तो मेक श्योर कि वो बिजनेस वीज़ा पे है। अगर वो ऐसा है केस है तो फिर हमें इसमें अपोस्टाइल की भी नीड नहीं पड़ेगी एंड जो हमारे यहाँ के CA हैं या फिर CS वो इसको विटनेस करके साइनिंग वगैरह कर सकते हैं। तो ये था case for the foreign national. Second बात करते हैं कि जो OCI या फिर POI card hold करते हैं उनके लिए जो OCI card है वो उनको अपने होम कंट्री जहाँ पे अभी वो रेजिडेंट है वहाँ के इंडियन एम्बेसी से जाके नोटराइज करवाना पड़ेगा अगर वो यहाँ विजिट नहीं कर रहे हैं तो। एंड बाकी सारे डॉक्यूमेंट रहेंगे सेम जो कि था ऊपर।
एंड वही केस से फिर यहाँ पे भी, and if he is visiting in India, अब यहाँ क्या है कि बिजनेस वीज़ा की नीड नहीं है मस्ट फॉर एनी वीज़ा, अगर वो यहाँ पे हैं तो फिर अपोस्टाइल की भी नीड नहीं पड़ती है। तो ये डिफरेंस है for the foreign national and for the POI और OCI card holder. तो ये जो है ये किसी भी वीज़ा से अगर वो आ रहे हैं यहाँ पे तो वो उससे कंपनी फॉर्म कर सकते हैं और इस केस में अपोस्टाइलेशन की भी नीड नहीं पड़ेगी। ये सारी कंटेंट मैंने यहाँ पे रिटर्न में है और मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा so that you can refer. And सबसे लास्ट केस जो है वो है कि Non Resident Indian. ये बेसिकली वो हैं जो हैं तो यहीं के, बट फॉर जॉब और for education for any purposes are not resident in India and 182 days से कम वो लोग करंट ईयर में यहाँ पे रहे हुए हैं। तो उसके केस में फिर क्या रहता है कि आपको पैन और आधार जो है वहाँ पे उस कंट्री से नोटराइज करवाना रहता है या अपोस्टाइल करना रहता है, सेम जो था पहले। And if he is coming back to India for incorporating the company, तो फिर इस केस में भी अपोस्टाइलेशन की नीड नहीं पड़ती है। एंड एक और एडिशनल चीज़ है इसके अंदर कि अगर फिर कोई कंपनी भी है, जैसे कि बहुत केसेस में क्या रहता है डायरेक्टर के जगह पे स्टेक होल्डर की जगह पे वहाँ की कंपनी रहती है who is the subscriber to the memorandum, तो उसके केस में हमें चाहिए रहता है उस कंपनी का MOA, AOA, COI जो भी रेलिवेंट डॉक्यूमेंट है उस कंट्री का वो, और board resolution for appointing the authorised representative जो कि यहाँ के सारे डॉक्यूमेंटेशन में साइनिंग वगैरह करेगा वो, उस ऑथराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव का आईडी और एड्रेस के डॉक्यूमेंट जो कि हम अभी हमने ऊपर डिस्कस करा था वो। एंड उसके केस में फिर एक रेजिडेंट डायरेक्टर की तो नीड मतलब है ही अगर बाहर का है तो। तो ये सारी चीज़ें हैं जो हमें डॉक्यूमेंटेशन पर्सपेक्टिव से for incorporating a company with foreign stake holder director और कंपनी के केस में हमें नीड पड़ती है। ये सारी चीज़ें मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा और बाकी फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप TAXAJ.com पे जाके वहाँ से चीज़ें और देख सकते हैं। Thank you so much.